पूरी नाली ब्लॉक पड़ी वी है तो काम बंदों के गई गई है? हाई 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 ये दिये है मायरा फैशन स्वामी कॉंप्लेक्स अन्वेगा मौल अजमेर सर हम चंदरवर्दाई निवासी हैं यहाँ पे एफ ब्लॉक के सामने ही थाना है और हम यहाँ पे एक साल से परेशान हो रहे हैं यहाँ बेटकर भवन यहाँ पे बनाये गया है पहले यह जगे खाली थी उसके बाद से जब से यह कारिकर चला है हमें यह सांतुना दी गई कि हम आपकी रोड और यह सब कर देंगे लेकिन यह काफी समय तक ब्लॉक था और आप खोला है तो हमारी नारिया बंद है उसकी वज़े से हमारे घरों में बदबू आ रही है पानी में इतनी दिक्कत हो रही है आने जाने में दिक्कत हो रही है दो-तीन बार एक्सिडेंट हो चुके है जगे-जगे हमने सुनवाई के लिए अपनी अप्लिकेशन लगाई है नगर निगम भी गए है कलेक्टरेट भी गए है यहां के एडिये के ओफिस भी गए है सांकला साब से भी हमने जो हमारे यहां पे शेत्र के वह हैं उनको भी हमने शिकायत दर्ज कराई है उसके बावजूद भी यहां पे कोई कारेवाई पोर्टल में भी हमने दिया है लेकिन उसके बावजूद भी यहां कोई कारेवाई नहीं हो रही है और अभी तक हाल आप देख रहे हैं सडकों का और नालियों का कि क्या हाल है और उसकी वज़े से हम सारे शेत्रवासी परेशान हो रहे हैं बार बार गुहार लगाने के बाद भी सामने गायों का इतना बाड़ा है इतनी गाये खड़ी रहती हैं कि सुबह स्कूल के लिए बच हमारी कोई सुनवाई की जाए और इसका कोई रास्ता निकाला जाए सडक सही करा जाए हां जी हम पार्शद ने भी हमें कोई सांत्वना दे के भेज़ दिया कि हम करेंगे और उसके बाद कोई आज तक ना तो नहीं आके जहांका है और ना आके अभी तक देखा है मेरा नम हम एब लॉक के निवासी हैं और यहां पर अंबेड कर भवन के सामने और जल्दाए विभाग के बीच में हमारा रास्ता है कॉलोनी का निकलने का इसके अंदर कम से कम डेड़ साल से हम परिशान हो रहे हैं इस रास्ते में कभी तो मिट्टी डाल दी जाती है कभी पत्थर हो गया है और अभी वर्तमान में तो आप देख सकते हैं कि यहां नाली जो है खुदी पड़ी है बंद पड़ी है और सारा पानी है इकटा हो रहा है बदबू आती रहती है इसी बदबू से हम निकलते रहते हैं एडी है के das कए अदर जा चुके हैं नगर निगम के हम जा चुके हैं और पार्शत को भी इस बादसे अउगट करा चुके है लेकर कोई सुनवाई करने वाला नहीं है हमारी एप्लिकेशन जैसे जाती है कच्रे के डब्ब यह बंद हो जाती है आपना, राम्दा से मिराना